हाय फ्रेंड्स, आज को वर्कशॉप पे मैं आप सभी को Whirlpool top load fully automatic washing machine के बारे में सारा चीज़ बताऊंगा। ये कैसे वर्क करता है, इसमें कितना प्रोग्राम दिया हुआ है, इसमें क्या क्या फीचर्स है, मैं इसके बारे में सारा चीज़ बताऊंगा। और सारा चीज़ बताने के बाद यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना। उसके बाद यदि आपको ये washing machine आपको पसंद आता है तो आप ये washing machine buy कर सकते हो आपके घर के लिए। यदि हम इस washing machine के प्राइस की बात करें तो इस washing machine को मैंने अमेजन से बाय किया सत्रह हज़ार सात सौ चालीस रुपये में, और ये सेवन पॉइंट फाइव के जी का washing machine है और फाइव स्टार रेटिंग के साथ ये हमें ये हमें मिलता है। और इस washing machine को इंस्टॉल करने के लिए कंपनी के द्वारा एक इंजीनियर को भेजा जाएगा, जो कि जब ये washing machine आपके घर डिलीवर हो जाएगा उसके एक डेढ़ घंटा बाद या फिर एक दिन बाद आपके घर आएगा और इसे इंस्टॉल करके आपको इसके बारे में सारा चीज़ बता के जाएगा, ये कैसे वर्क करता है, इसमें क्या क्या फीचर्स है, सारा फंक्शन बता के देगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। यदि हम इस washing machine की वारंटी की बात करें तो दो साल के इसके प्रोडक्ट की वारंटी है और पाँच साल के लिए इसकी मोटर की वारंटी है। यदि हम इसकी नॉइज़ की बात करें तो सिक्सटी थ्री डेसिमल है। जब ये वॉशिंग करते रहता है तब इसका जो नॉइज़ लेवल है वो सिक्सटी थ्री डेसिमल रहता है। और इसका जो आरपीएम है स्पीड वो सेवन फोर्टी आरपीएम है, यानी कि एक मिनट में सात सौ चालीस बार ये रोटेट करता है। और यदि आपके घर में हार्ड वाटर आता है, यानी कि आपके घर में जो पानी आता है उसमें आयरन मिला हुआ रहता है या फिर पानी पीला हो जाता है, तो भी आपके लिए ये best washing machine रहेगा, क्योंकि उसमें भी ये अच्छे से वर्क करता है। और इस washing machine को मैंने अपने बाथरूम में इंस्टॉल कर दिया है और वो जो बंदा आया था उसे मैंने मना कर दिया और इसे मैंने खुद से इंस्टॉल किया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले इसके ऊपर में लिखा हुआ है whirlpool, जो कि इसके ब्रांड का नाम है। और यहाँ पे सारा चीज़, सारा फंक्शन यहाँ पे बताया गया है। सबसे पहले आप यहाँ पे ऊपर में देखो P one to P twelve है, यानी कि ये इसका प्रोग्राम है, ट्वेल्व प्रोग्राम है इसके अंदर। नीचे में तीन बटन है, वन टू थ्री, पहले पावर का, फिर प्रोग्राम का, फिर स्टार्ट और पॉज का। और इस साइड आप देखो यहाँ पे, यहाँ ये कोई भी कपड़ा जब ये धोता है तो इसमें चार स्टेप होता है, सोक, वॉश, रेजिन, ड्राई। और इसके साइड आप देखो यहाँ पे एक्सप्रेस वॉश, और इसके नीचे भी कुछ सारा बटन दिया हुआ है डिले का। यदि आप इसे डिले करना चाहते हो तो डिले भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको टाइमिंग दिखाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो वाटर लेवल, ये वाटर लेवल इंडिकेट करेगा यहाँ पे। और हार्ड वॉश, हार्ड वॉश यानी कि आपके घर में जो वाटर हार्ड आता है तो आप इस बटन को प्रेस कर देना तो वो अच्छे से वर्क करेगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मेरा पूरा कपड़ा है, मैं आपको सारा चीज़ दिखाऊंगा आज। और यहाँ पे आपको लाइट दिख रहा होगा, क्योंकि यहाँ इसके जस्ट ऊपर हम लाइट लगा के रखे हैं, हैलोजन लाइट। हैलोजन लाइट नहीं है, ये एलईडी लाइट है, ताकि क्योंकि इसका जो शीशा है ऊपर का कवर वो काला कलर का है तो इसके अंदर नहीं दिखता है, तो हम इसके ऊपर लाइट लगा दिए ताकि इसके अंदर में भी आपको सारा चीज़ अच्छे से दिखे। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखो पावर का बटन, तो पहले हम जब पावर का बटन प्रेस करते हैं, पावर का बटन प्रेस करते ही आपको सारा एलईडी जो इसमें जलना शुरू हो जाएगा, सारा चीज़ इंडिकेट करना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है पी वन, यानी कि पहला प्रोग्राम पी वन यहाँ पे है। और इस प्रोग्राम मतलब कि ये दूसरा नंबर का जो बटन है जिसमें टू लिखा हुआ है और उसके नीचे प्रोग्राम लिखा हुआ है, इसे आप प्रेस करके प्रोग्राम को चेंज कर सकते हो। जैसे जैसे आप उसे प्रेस करोगे तो वो P one, P two, P three, P four, P five, P six पे जाएगा। और नॉर्मली हम जो अपने घर में कपड़े धोते हैं पी वन पे ही साफ़ करते हैं। यहाँ पे हम पी वन पे डाल के छोड़ दिए और यहाँ पे आपको टाइम दिखेगा।
चलिए मैं आपको इसका सारा प्रोग्राम के बारे में बता देता हूँ। पी वन है डेली, पी टू है हैवी कपड़ा है तो, और यहाँ पे आप देख सकते हो ये सब सारा वैसे ही है। और यहाँ पे पी टेन में आप देखो ड्राई, यदि आप कपड़ा धो लियो सिर्फ सुखाना है तो पी टेन पे डाल दो, सिर्फ वाश ओनली आपको वाश करना है तो पी, पी वन वन पे डाल दो। ये मतलब इस पर सारा फंक्शन है, आप इसे देख करके आप उसे डाल सकते हो और उसी तरीक़ा से आप उसे यूज कर सकते हो। तो चलिए अब हम इसे ओपन कर दिए और इसका जो ऊपर का, सबसे पहले मैं आपको इसके पीछे दिखा देता हूँ। इसका जो इंस्टॉलमेंट है, ये जो पतला वाला पाइप दिख रहा है इससे वाटर इन होगा और मोटा वाला जो पाइप नीचे में दिख रहा था उससे वाटर आउट होगा। और इसके अंदर देख सकते हो आप, इसका जो ड्रम है वो स्टील का बना हुआ है, जो कि बहुत ही हैवी क्वालिटी का है और बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। और जब भी आप washing machine लो तो आप स्टील का ड्रम ही लो, ताकि वो अच्छे अच्छे समय तक चले और लार्ज समय तक चले। इसीलिए मैंने स्टील का ही लिया, मतलब कि जिस washing machine का जो ड्रम है वो स्टील का हो, उसी washing machine को आप भी बाय करना, ये मैं आप अपने तरफ से प्रीफर कर रहा हूँ। तो चलिए पहले हम इसमें सारा कपड़ा डाल लेते हैं और इसमें हम बहुत सारा कपड़ा डाल देंगे, आज पूरा भर देंगे ऊपर तक। उसके बाद मैं आपको इसे वॉश करके इसका सारा program A to Z step by step बताऊंगा और ये किस समय में कैसे बिहेव करता है। जब ये वर्क कर रहा है उसी समय में यदि हम इसे ओपन कर दिए तब ये किस तरीक़ा से बिहेव करता है, मैं आपको सारा चीज़ इसे ओपन कर करके दिखाऊंगा हमेशा कि एक्चुअली में कैसे वर्क करता है। उसके बाद कपड़ा डालने के बाद आपको इसमें सर्फ डाल देना है। आप इसमें भी सर्फ डाल सकते हो या फिर कपड़ा पे भी सर्फ डाल सकते हो, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यदि आप इस पर सर्फ डालते हो तो ये इस इसी के थ्रू ये पानी अंदर आता है, तो ये धीरे धीरे सारा सारा जगह पे ये सर्फ चला जाएगा। तो आप इसी में डालना, और यदि आप ज़्यादा कपड़ा डालते हो तो इसमें आपको ज़्यादा सर्फ डालना होगा। जैसा कि आपने देख लिया कि मैंने इस washing machine में सारा कपड़ा डाल दिया, फुल फुल कर दिया कपड़े से। उसके बाद इसमें मैंने सर्फ भी डाल दिया अच्छे खासे। उसके बाद मैंने इसके ढक्कन को लगा दिया। अब हम इसे ऑन करेंगे। तो ऑन करने के लिए इसके स्टार्ट के बटन को प्रेस करना होगा। स्टार्ट के बटन को जब हम एक बार प्रेस करेंगे, इसका ऊपर में जितना भी इंडिकेटर है सारा जल रहा है, आप देख सकते हो। और नीचे में डिस्प्ले है टाइमिंग टाइमिंग का, इस पर रोटेट कर रहा है ये। तो इसमें जो भी प्रोग्राम किया हुआ है, जिस तरीक़ा से प्रोग्राम किया है उस तरीक़ा से अभी यहाँ पे शो हो रहा है। और थोड़ा देर थोड़ा देर के बाद, लगभग तीस सेकंड के बाद या फिर पैंतालीस सेकंड के बाद ये स्टार्ट होगा। और जिस जो भी इसमें सेंसर लगा हुआ है वो पहले सेंस करेगा इसमें कितना कपड़ा हुआ है, कितना वेट है। ये इस तरीक़ा से पहले घूम रहा है, घूम के शायद कुछ चीज़ें शायद सेंस कर रहा होगा। इस इस टाइप से इसका प्रोग्रामिंग किया हुआ है। तो आप देख सकते हो कि इस तरीक़ा से थोड़ा देर घूमता है, फिर ये रुक गया। अब जो है इसके डिस्प्ले में टाइमिंग शो करेगा। चलिए थोड़ा देर हम रुकते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसमें टाइमिंग शो करेगा कि टोटल कितने समय में इसका पूरा कपड़ा धो के सारा चीज़ फिनिश हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे 52 मिनट हो रहा है, अभी शो हो रहा है, अभी 51 मिनट शो हो रहा है, यानी कि अब 51 मिनट के अंदर इसमें सारा चीज़ हो जाएगा। धो दे मतलब कि सारा इसमें जो चार प्रोसेस है इस कपड़े को वॉश करने का, ये चारों प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ इक्यावन मिनट के अंदर, यानी कि 51 मिनट के अंदर सारा कुछ हो जाएगा।
तो इसका स्टार्ट हो चुका है पहला प्रोसेस, देख सकते हो वह जिसमें हम सर्फ डाले थे वहाँ से पानी आ रहा है। तो वहाँ से जो पानी आ रहा है तो स्वाभाविक सा बात है सर्फ के साथ यहाँ पे इसके अंदर आ रहा है और ये धीरे धीरे आएगा तो मतलब कि सभी जगह सारे कपड़े में इसमें सर्फ चल जाएगा यदि आप उसमें सर्फ डालते हो तो। इस तरीक़ा से इसमें पानी आता है। और यहाँ पर टोटल चार प्रोसेस है इस कपड़ा को साफ़ करने का। तो पहला प्रोसेस ये स्टार्ट हो चुका है और ये धीरे धीरे पहले पहला प्रोसेस कंप्लीट होगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। और मैं सारे स्टेप को मैं आपको बारी बारी दिखाऊंगा हर एक चीज़ को। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो वाटर लेवल है वो भी आपको शो हो रहा है। यदि आपको इसमें वाटर ख़त्म हो जाता है तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर में। लेकिन उससे पहले मैं इसके बारे में बता देता हूँ, सोक वाश रेजिन ड्राई। तो ये चारों प्रोसेस है। ये चारों प्रोसेस में आपका कपड़ा ख़त्म हो, धो के सारा चीज़ हो जाएगा। देखो चेक वाटर, यानी कि यदि वाटर ख़त्म हो जाएगा तो यहाँ पे ये जो एलईडी है वो ब्लिंक करेगा और वोल्टेज यदि फ्लक्चुएट कर रहा है तब यहाँ पे ये ब्लिंक करेगा। तो ये सारा फंक्शन इसमें दिया हुआ है, आप इस हिसाब से आप देख सकते हो। यदि आपका वाटर ख़त्म हो रहा है तो वहाँ पर वो ब्लिंक करेगा और एक आवाज़ भी करता है, टू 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 करके एक आवाज़ आता है। आप फिर से आप मतलब ये आपका टंकी में पानी ख़त्म हो गया, फिर से आप मोटर चला दो। और यदि फ्लक्चुएट कर रहा है, वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहा है तो आप इसे बंद कर दो। आप देख सकते हो ये स्टार्ट हो चुका है धोने के लिए। और जब ये मतलब कि कपड़े को धोता है तो ये इस तरीक़ा से धीरे धीरे ये रोटेट होता है, थो, थोड़ा इधर थोड़ा इधर, थोड़ा उल्टे डायरेक्शन में, थोड़ा सीधे डायरेक्शन में, इस तरीक़ा से ये रोटेट होता है। पहला प्रोसेस इसका कंप्लीट हो चुका है सोक का। अब दूसरा प्रोसेस शुरू हो चुका है धोने का। और दूसरा प्रोसेस में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि दूसरा प्रोसेस है धोने का। और जब भी हम इसका ऊपर का ढक्कन खोलते हैं, इसका ऊपर का कवर जब भी हम इसे ओपन करेंगे तो ये ऑटोमेटिक सेंस कर लेता है और रुक जाएगा। इस washing machine के अंदर इस तरीक़ा से प्रोग्राम किया हुआ है, जब भी आप इसके कवर को उठाओगे, खोलोगे तो ये ऑटोमेटिक रुक रुक जाएगा। और जब इसे बंद कर दोगे तो खुद ब खुद थोड़ी देर के बाद खुद ब खुद स्टार्ट हो जाएगा। ये सेंस करेगा कि बंद हो चुका है और कुछ ब खुद लगभग पाँच दस सेकंड के अंदर खुद ब खुद स्टार्ट हो जाएगा। और यदि ये आप कपड़ा धो रहे हो और आपका लाइट कट गया या फिर कोई भी कारण से फ्लक्चुएट हो रहा है और आपका लाइट लाइट काटना पड़ गया, तो जब भी लाइट आएगा तो वो ऑटोमेटिक सेम समय से ही स्टार्ट होगा। इसमें आपको कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, मतलब कि कपड़ा धोने में इसे लंबा समय लगेगा क्योंकि मेन टाइम यही है। तो हम इसको सारे कपड़ा को धोने देते हैं, उसके बाद मैं आपको जब कपड़ा धो जाएगा तो उसके बाद अगला प्रोसेस जब शुरू होगा वो मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं अपने मोबाइल को इसके डिस्प्ले पर रख के, सॉरी इसके कवर पर रख के मैं आपको इसके अंदर का दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हो अभी ये साफ साफ दिख रहा है। अभी हम अपने मोबाइल को इसके शीशा जो है शीशे पर रख दिए हैं, तो आप देख सकते हो उसके अंदर का साफ साफ दिख रहा था। तो चलिए हम वीडियो को थोड़ा सा स्पीड कर देते हैं और जब ये ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मैं आपको तो ये कपड़ा जो कपड़ा को जो है पूरा का पूरा साफ कर चुका है। मतलब कि स्टेप वन और स्टेप टू दोनों खत्म हो चुका है और तीसरा स्टेप अभी शुरू शुरू हो चुका है। जैसा कि देख रहे हो तीसरा स्टेप पर ये ब्लिंक कर रहा है और इसमें अठारह मिनट अभी बाकी है। अठारह मिनट के अंदर ये सारा कंप्लीट कर देगा। अब मतलब कि इसके अंदर जो जो भी सर्फ वाला पानी है वो वो निकाल रहा है इस पाइप से। आप देख सकते हो इस तरीक़ा से इसमें से पूरा का पूरा पानी निकालता है।
और इसका पाइप मोटा है तो ये थोड़ा जल्दी निकल जाएगा, लेकिन इसके अंदर जो पाइप पानी है वो बहुत ही ज़्यादा पानी रहता है, तो थोड़ा निकलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो इसको हम थोड़ा सा वीडियो के स्पीड कर देते हैं। अभी जो है इसमें से वो सर्फ वाला पानी निकल रहा है, गंदा पानी निकल रहा है। चलिए मैं आपको इसका सॉरी इसका कवर जो है उसे ओपन करके दिखा, दिखाते हैं आपको। देख सकते हो इसमें से जितना भी पानी था वो पूरा का पूरा निकल के नीचे को जा रहा है। और अभी हम इसके ढक्कन को खोल दिए और ढक्कन को खोल दिए तो आप देख सकते हो फिर से इसका प्रोसेस रुक गया, पानी निकालना इससे बंद हो गया। तो चलिए अब हम इसका ढक्कन को फिर से लगाएंगे और फिर से ढक्कन को लगाने के बाद आप देखना ये खुद ब खुद थोड़ी देर के बाद खुद ब खुद इसका पानी इसमें से निकलना शुरू हो जाएगा। तो अब हम इसके कवर को बंद कर चुके हैं। अब थोड़ा देर वेट करते हैं, थोड़ा देर के बाद आप देखना ये खुद ब खुद इसमें से पानी निकालना शुरू हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हो इसमें से फिर से पानी निकलना शुरू हो चुका है। तो चलिए हम इस प्रोसेस को जल्दी से कंप्लीट करते हैं, हम वीडियो को फास्ट करते हैं, उसके बाद मैं आपको इसके अगले प्रोसेस को दिखाऊंगा। तो अब हम चलते हैं washing machine की ओर, देखते हैं अभी कौन सा प्रोसेस चल रहा है। तो अभी जो है washing machine का जो टब है वो रोटेट हो रहा है और तीसरा प्रोसेस ही अभी चल रहा है। तो ये स्पीड में इसलिए रोटेट हो रहा है, घूम रहा है, क्योंकि इस, इसके अंदर जो भी सर्फ है, गंदा पानी है, जो कपड़ा के अंदर भी हो, वो जो जब ये स्पीड में रोटेट होगा तो इसमें से पूरा का पूरा पानी निकल जाएगा और सर्फ भी निकल जाएगा। चलिए मैं आपको पाइप दिखाता हूँ। अभी जो था वो पानी निकल रहा था और अभी जो है कपड़े के अंदर जो भी सर्फ है, सर्फ वाला सर्फ वाला वाला गंदा है सर्फ, वो सारा इसमें से अभी निकलेगा। चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ पाइप की ओर। और ये अभी फुल स्पीड में घूम रहा है। तो पहले इसमें से गंदा पानी निकला, अभी आप देखिए सर्फ वाला पानी इसमें से निकल रहा है। कपड़े के अंदर भी जितना भी सर्फ वगैरह है इसमें से सारा का सारा निकल जाएगा, क्योंकि ये फुल स्पीड में घूम रहा है। और जब ये फुल स्पीड में घूमता है तो कपड़ा पूरा का पूरा इसके लेयर में चारों तरफ टब में चिपक जाता है और इसमें से पूरा का पूरा पानी निकल जाता है नीचे की ओर। और ये पहले पूरा का पूरा सर्फ वाला पानी निकल जाएगा, उसके उसके बाद इसमें फिर से पानी आएगा, नॉर्मल पानी आएगा, साफ वाला पानी आएगा, उसके बाद ये इसको साफ़ करेगा। और वो प्रोसेस किस तरीक़ा से होता है, मतलब कि ये ये मतलब कि धोता किस तरीक़ा से है सिंपल वाटर से, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। अभी आप देख सकते हो जब भी हम इसका टब को सॉरी इसके ढक्कन को ओपन करते हैं, कवर को ओपन करते हैं, ये ऑटोमेटिक रुक जाता है। कभी भी आप यदि इसके कवर को ओपन करोगे तो ये ऑटोमेटिक सेंस कर लेता है और रुक जाएगा। और जब आप इसे बंद करोगे तो ये ऑटोमेटिक लगभग 10-15 सेकंड के अंदर ऑटोमेटिक ये शुरू हो जाएगा। अभी हम अपने फ़ोन को इसके शीशे पर रख दिए हैं, इसलिए आपको इसका अंदर जो कपड़ा है वो आपको साफ साफ दिख रहा है। इसमें से जो जितना भी गंदा पानी था और सर्फ वाला पानी था वो लगभग निकल चुका है। और निकलने के बाद आप देख सकते हो ये रुक गया, इसका टब रुक गया, यानी कि इसका मोटर चलना बंद हो चुका है। और इसमें आप जो है नॉर्मल पानी जो टंकी वाला पानी है इसके अंदर आएगा, उससे आप लेकिन और उससे धोएगा। और अभी भी इसमें टाइम देख सकते हो अठारह मिनट अभी बाकी है। और ये आप देख सकते हो इसके अंदर पानी आ रहा है, ये पहले पूरा पानी आएगा इसके अंदर और पूरा पानी अंदर अंदर आने के बाद ये अपना प्रोसेस शुरू करेगा। तो हम वीडियो को फिर से फास्ट करते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। और अब आप देखो washing machine के अंदर इसमें लगभग पूरा पानी, साफ पानी जो है टंकी वाला इसमें भर चुका है। उसके बाद ये इसका अगला प्रोसेस शुरू होगा।
मतलब कि इस प्रोसेस तो सेम रहेगा, लेकिन इस प्रोसेस में जो अगला काम है वो शुरू करेगा। तो आप देख सकते हो इसमें अभी पानी भर चुका है और जिस तरीका से ये कपड़ा को साफ़ कर रहा था, रोटेट कर रहा था, आधा इधर आधा उधर, उसी तरीका से ये इसमें घूमना शुरू हो चुका है। मतलब कि आधा रोटेट करता है इस डायरेक्शन में, फिर आधा रोटेट करता है दूसरे डायरेक्शन में, इस तरीका से ये घूमता है। और ये घूमने के बाद मतलब कि इसके अंदर जो भी दुआ, जो भी सर्फ होगा, जितना भी गंदा होगा, इसमें से इस तरीका से निकाल देगा और फिर से सेम पाइप से इसका गंदा शायद पूरा निकाल देगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ और फिर से वीडियो को फास्ट करते हैं। उसके बाद ये जब प्रोसेस खत्म होगा, हो जाएगा, उसके बाद मैं आपको इस कपड़े को धोने का जो काम था वो लगभग ख़त्म हो चुका है। अब इसमें से पानी बाहर आ रहा है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। अभी आप देख सकते हो इसमें से पानी बाहर आ रहा है और बहुत ही साफ़ पानी आ रहा है। सबसे पहले जो पानी आया था बहुत ही गंदा आया था। उसके बाद सर्फ सर्फ जैसा फेन पानी फेन निकला था। उसके बाद अभी आप साफ़ पानी निकल रहा है। और और अभी आप डिस्प्ले में देख सकते हो ओनली छः मिनट बाकी है। छः मिनट के अंदर ये आपके कपड़ा को सुखा देगा। मतलब ये एक्चुअली में पूरा का पूरा नहीं सुखाता है, लगभग फिफ्टी परसेंट आपके कपड़ा को सुखा देगा। ये फुल स्पीड में घूमता है, जिसके कारण आपका जो कपड़ा है वो पूरा का पूरा पूरा का पूरा नहीं, लगभग फिफ्टी परसेंट आपका सूख जाता है। उसके बाद यदि आप धूप में डालोगे, लगभग आधा घंटा के अंदर, आधा घंटा के अंदर आपका कपड़ा पूरा का पूरा सूख जाएगा। अब लास्ट प्रोसेस जो है इस कपड़े को सुखाने का वो अभी शुरू हो चुका है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। इसके अंदर ये फुल स्पीड में ये घूम रहा है। मैंने इसका ढक्कन को जब ओपन किया, ये फिर से रुक गया। लेकिन आप देख सकते हो ये जो फुल स्पीड में रोटेट हो रहा है, उसके कारण कपड़ा जो है एक दूसरे में फंस चुका है। तो ये अभी हम बंद कर दिए इसके ढक्कन को और ये अभी फुल स्पीड में रोटेट होगा, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। और अभी आप देखिए इसका जो washing machine का जो टब है वो पूरे के पूरे फुल स्पीड में रोटेट हो रहा है। जब ये फुल स्पीड में रोटेट होता है तो कपड़े के अंदर जितना भी पानी रहता है वो निकल जाता है और इसके पाइप के द्वारा निकल जाता है। तो आपको कपड़े को सुखाने में बहुत ही कम टाइम लगेगा बाहर में। इसका जो लास्ट प्रोसेस था इसको सुखाने का, तो वो लगभग पूरा कंप्लीट हो चुका है। लगभग एक से दो मिनट अभी बाकी है और एक से दो मिनट जब कंप्लीट हो जाएगा, चलिए उसके बाद मैं आपको इसमें से कपड़ा निकाल के दिखाऊंगा। मैं इसे ओपन करके दिखाऊंगा। आप देख सकते हो ये पूरा कंप्लीट हो चुका है और इसका कपड़ा भी लगभग सूख चुका है। आप देख सकते हो इसके अंदर पूरा लगभग सूखा हुआ कपड़ा आपको दिख रहा होगा। मैंने इस washing machine के बारे में हर एक चीज़ बता दिया। यदि आपको ये पसंद आता है तो आप इसे बाय कर सकते हो और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।